नमस्कार, आप सभी का मनोविज्ञान की इस क्लास में एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि पिछली क्लासेस में हम लोगों ने Abnormal Psychology के हिस्ट्री और उसके कॉन्सेप्ट्स के बारे में डिस्कशन किया था। जिन स्टूडेंट्स ने अब तक ये वीडियोस ना देखे हों वो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर इन वीडियोस को देख सकते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे Abnormal Psychology के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जो कि है classifications of Disorders, विकारों का वर्गीकरण। यह क्लास वैसे तो सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, बट जो स्टूडेंट्स अपना करियर साइकोलॉजी में बनाना चाहते हैं, खासकर काउंसलिंग की फील्ड में या क्लिनिकल फील्ड में, उनके लिए यह क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस क्लास के अंतर्गत हम लोग डिसऑर्डर्स के दो मेन कैटेगरीज का अध्ययन करेंगे, जो कि हैं ICD और DSM। ICD और DSM के बारे में अध्ययन करने से पहले हम एक बार यह देखते हैं कि आखिर में वर्गीकरण होता क्या है, क्लासिफिकेशंस होता क्या है और इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। असामान्य मनोविज्ञान के अंतर्गत वर्गीकरण से तात्पर्य है असामान्य व्यवहारों को ऐसे श्रेणियों में विभक्त करना जिनसे उनके स्वरूप को ठीक ढंग से एवं स्पष्ट रूप से समझा जा सके। श्रेणीकरण के इस प्रविधि को निदान या डायग्नोसिस कहा जाता है, और जब निदान मनोवैज्ञानिक विधियों द्वारा किया जाता है तो इसे मनोनिदान या साइकोडायग्नोसिस कहा जाता है। एक बार हम यह देखते हैं कि डायग्नोसिस होता क्या है, तो इसको हम एक एग्जाम्पल के द्वारा समझने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए एक व्यक्ति है जिसको बुखार है, वो डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर उसके लक्षणों को देखता है और उसके लक्षणों को देखकर यह निर्धारित करता है कि जो बुखार है वो कौन सा बुखार है, वो मलेरिया का बुखार है या टाइफाइड का बुखार है या कोई अन्य बुखार है। इस प्रक्रिया को ही हम डायग्नोसिस कहते हैं या निदान कहते हैं। निदान के द्वारा ही हम असामान्य व्यवहार या कुसमायोजी व्यवहार के स्वरूप और कारणों का पता लगा पाते हैं और उसके उपचार के लिए एक सही योजना बना पाते हैं। असामान्य व्यवहार के वर्गीकरण को मूलतः दो श्रेणियों में बांटा जा सकता है। पहला है अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण तंत्र, इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन सिस्टम, और दूसरा है भारतीय वर्गीकरण तंत्र, इंडियन क्लासिफिकेशन सिस्टम। फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण तंत्र के बारे में। असामान्य व्यवहारों को वर्गीकृत करने का प्रयास काफ़ी पुराना है, परंतु 19वीं शताब्दी में जब अमेरिका और यूरोप के कई देशों में मानसिक रोगियों के लिए विभिन्न तरह के मानसिक अस्पताल खोले गए, उसके बाद इस दिशा में एक सार्थक प्रयास किया गया। 1882 में ग्रेट ब्रिटेन में statistical committee of the Royal Medical Psychological Association ने असामान्य व्यवहार के वर्गीकरण के एक तंत्र का प्रतिपादन किया, परंतु तीन बार संशोधन के बाद भी इसके सदस्यों ने इसे स्वीकार नहीं किया। वहीं अठारह सौ नवासी में पेरिस में कांग्रेस ऑफ मेंटल साइंस के रूप में एक एकांकी वर्गीकरण तंत्र का प्रतिपादन किया, जो कि सफल न हो सका। इससे पहले 1886 में अमेरिका में association of medical superintendent of American institution for the insane ने ब्रिटिश तंत्र का संशोधित रूप स्वीकार किया। यह एसोसिएशन अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन का अग्रदूत माना गया। 1913 में एसोसिएशन ने एक नया वर्गीकरण तंत्र अपनाया, जिसमें एमिल क्रिपलिन के विचारों को सम्मिलित किया गया। एमिल क्रिपलिन को श्रेणीबद्ध वर्गीकरण तंत्र का जनक माना जाता है। इन्होंने मनोविक्षिप्ति साइकोसिस के दो प्रकार बताए, डिमेंशिया प्रिकॉक्स, जिसे आजकल हम मनोविदलता या स्किज़ोफ्रेनिया के नाम से जानते हैं। दूसरा पॉइंट है मैनिक डिप्रेसिव साइकोसिस, उत्साही विषादी मनोविक्षिप्ति। यहाँ पर हम यह देख सकते हैं कि इतने प्रयासों के बाद भी अब तक कोई ऐसा वर्गीकरण तंत्र नहीं विकसित हो पाया था जिसे सभी मनोवैज्ञानिकों ने एक रूप से सर्वसम्मति के साथ स्वीकार किया हो। परंतु सेकेंड वर्ल्ड वॉर के तुरंत बाद दो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय स्तर के वर्गी वर्गीकरण तंत्र का प्रादुर्भाव हुआ, जो कि निम्नलिखित हैं। इसके अंतर्गत पहला वर्गीकरण तंत्र है ICD, international statistical classification of diseases, injuries and causes of death, जिसका प्रकाशन WHO world health organisation ने किया। इसकी मान्यता को सभी देशों ने स्वीकार किया। तत्कालीन समय में ही अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन ने एक अन्य वर्गीकरण तंत्र को प्रकाशित किया, DSM, जिसका पूरा नाम है diagnostical and statistical manual of mental disorder. सबसे पहले हम लोग डिस्कशन करेंगे DSM के बारे में, क्योंकि साइकोलॉजी की फील्ड में DSM के क्लासिफिकेशंस को अधिक मान्यता प्रदान किया गया है। DSM यानी diagnostic and statistical manual of mental disorder, इसको अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के द्वारा उन्नीस में प्रकाशित किया गया, जिसे DSM फर्स्ट के नाम से जाना गया। बाद में इसमें कुछ कमियां पाई गईं, जिसको दूर करने के लिए 1968 में इसका संशोधित रूप DSM सेकेंड के नाम से प्रकाशित किया गया। DSM सेकेंड में भी स्पिट्जर और फ्लेसिस के द्वारा कुछ कमियां पाई गईं। उनके अनुसार DSM सेकेंड में कंसिस्टेंसी की कमी थी, जिसके बाद 1980 में इसका पुनः संशोधन कर DSM थर्ड के नाम से प्रकाशित किया गया और इस संशोधन कमेटी के अध्यक्ष स्पिट्जर ही थे। DSM थर्ड की भी बाद में पुनः समीक्षा की गई और 1987 में DSM थर्ड की जगह पर उसका revised version DSM third R प्रकाशित किया गया। संशोधन की यह प्रक्रिया आगे भी चलती रही और 1994 में DSM थर्ड आर की जगह DSM फोर आ गया। इसके बाद 2000 में DSM फोर के मूल पाठ में संशोधन किया गया, जिसे DSM फोर टी आर कहा गया। इसकी विशेषता यह है कि इसमें DSM फोर द्वारा प्रस्तावित मानसिक रोगों के श्रेणियों में कोई परिवर्तन नहीं किया गया था। इन श्रेणियों में सिर्फ नए मूल पाठ सामग्रियों को जोड़ा गया। DSM फोर टी आर में करीब 250 विभिन्न मनोवैज्ञानिक विकारों के प्रकारों का वर्णन किया गया है। इन सब में सबसे अधिक लोकप्रियता DSM फोर को मिली। अगर हम DSM के लेटेस्ट वर्जन की बात करें तो 2013 में DSM फाइव के नाम से इसका लेटेस्ट वर्जन आ चुका है। आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। आगे की क्लास में हम DSM फोर, DSM फाइव तथा ICD की विस्तृत चर्चा करेंगे। धन्यवाद।